जलवायु परिवर्तन यानी Climate Change, इस वक्त हर तरफ यही शब्द है। टीवी, डॉक्यूमेंट्रीज, पॉडकास्ट, कॉन्फ्रेंसेस, हर तरफ यही सुनने को मिलता है।
Climate change.
Climate change.
Climate change.
Climate change.
लेकिन असल में ये है क्या? क्या ये वही चीज़ है जो ग्लोबल वार्मिंग कही जाती है? एक और शब्द जो इन दिनों खूब उछाला जाता है। दोनों को अक्सर एक दूसरे की जगह इस्तेमाल भी कर लिया जाता है, लेकिन दोनों एक नहीं हैं। और इसलिए हमारी नई सीरीज the climate explainers. नमस्कार, मैं हूं Sikta Deo. आज से आप और हम हर हफ्ते जलवायु परिवर्तन पर बात करेंगे, मगर किसी भारी भरकम शब्दों के साथ नहीं। कल्पना करें कि यह धरती एक विशाल घर है। घर के अंदर दो चीजें हो रही हैं, ग्लोबल वार्मिंग और जलवायु परिवर्तन यानी Climate change. ग्लोबल वार्मिंग तब होती है जब पूरा घर गर्म होने लगता है। जलवायु परिवर्तन तब जब घर के अलग अलग कमरे बदलना शुरू होते हैं। एक कमरा गर्म हो जाता है, दूसरे में ज़्यादा बारिश होती है और तीसरा और ज़्यादा ठंडा हो जाता है। तो दुनिया के अलग अलग हिस्सों में मौसम में एक लंबे समय में, कहें तो तीस या चालीस साल में होने वाले बदलाव को जलवायु परिवर्तन कहते हैं। यही वो अहम नुक्ता है। जलवायु परिवर्तन कुदरती तौर पर होता है, वाकई एक काफ़ी लंबे समय में, लेकिन अब हम बड़ी तेज़ी से जलवायु परिवर्तन होता देख रहे हैं और वैज्ञानिकों का मानना है कि इसकी रफ्तार आने वाले दिनों में और तेज़ होने वाली है। क्यों? क्योंकि ग्लोबल वार्मिंग की रफ्तार भी बढ़ रही है। देखिए, काफ़ी समय पहले करीब सत्रह सौ पचास के आसपास औद्योगिक क्रांति यानी कि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के दौरान लोगों ने कोयले का भरपूर इस्तेमाल किया था। इससे हमारे वातावरण में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा में उछाल आया था। पचास के दशक में दूसरे विश्व युद्ध के बाद जब हम वाकई ज़्यादा गाड़ियां और कार का इस्तेमाल करने लगे तो कार्बन डाइऑक्साइड के स्तर में और बढ़ोतरी हुई। इतिहास में ये दो मोड़ हैं जब जलवायु संकट एक अर्थ में शुरू हो गया था। तब से दुनिया की आबादी तिगनी भी हो चुकी है। हम बड़ी मात्रा में फॉसिल फ्यूल जला रहे हैं जो लगातार कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ रहे हैं। जब सूरज की ऊर्जा धरती तक पहुंचती है तो इसका एक हिस्सा वापस अंतरिक्ष में चला जाता है, लेकिन अब जो गैस की यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड की, मीथेन आदि की जो चादर हमने बिछा दी है, इससे बहुत सारी गर्मी धरती के वातावरण में फंसी रह जाती है और इसकी वजह से जो औसत तापमान है यानी कि जो एवरेज टेम्परेचर है वो बढ़ने लगता है या फिर ग्लोबल वार्मिंग होने लगती है। इसे ग्रीन हाउस प्रभाव या ग्रीन हाउस इफेक्ट भी कहा जा सकता है, लेकिन हम ये भी समझ लें यहाँ पर कि ये ग्रीन हाउस इफेक्ट प्राकृतिक तौर पर भी होता है। कार्बन डाइऑक्साइड और दूसरी ग्रीन हाउस गैसों की बढ़ने की वजह से औद्योगिक युग से पहले के मुकाबले औसत ग्लोबल जो तापमान था वो कम से कम एक दशमलव एक डिग्री बढ़ गया है।
अब मसलन आर्कटिक को लीजिए, उत्तरी ध्रुव के पास एक बर्फीला इलाका। चूंकि धरती औसत से ज़्यादा रफ्तार से गर्म हो रही है तो यहाँ बर्फ पिघलनी भी शुरू हो गई है। पिघली हुई बर्फ काली पड़ जाती है और कहीं और ज़्यादा ताप सोखने लगती है, जिसकी वजह से ये और तेज़ी से पिघल रही है। आपको पता है कि अगर आप तीखी गर्मियों में काले कपड़े पहनते हैं तो आपको कितनी गर्मी लगती है। यहाँ भी कुछ उसी तरह से हो रहा है। पिघलती हुई बर्फ की वजह से समुद्रों में पानी भी बढ़ जाता है, यानी इसकी वजह से समुद्रों में और ज़्यादा पानी आ जाता है और जल स्तर यानी कि जो Water लेवल्स हैं वो बढ़ने लगते हैं। वैज्ञानिक कहते हैं कि अठारह सौ अस्सी के बाद समुद्र का जल स्तर औसतन आठ इंच तक बढ़ा है और इसमें तीन इंच की बढ़ोतरी तो बीते पच्चीस सालों में हुई है। इसका असर हम पूर्वी भारत के सुंदरबंस में देख सकते हैं। इंडोनेशिया में लोग राजधानी को जकार्ता से दूर ले जा रहे हैं क्योंकि ये डूब रही है। पानी बरसने का पैटर्न बदल रहा है। असमय बारिश और ज़्यादा सूखा, ज़्यादा तबाही वाले अचानक आ रहे बाढ़, चक्रवात, तूफान सब प्राकृतिक तौर पर हो रहे हैं, लेकिन और ज़्यादा बदतर रूप में। इस तरह के मौसम खेती की स्थिरता के लिए खतरनाक हैं, खाद्य और पेयजल सुरक्षा के लिए भी खतरनाक है। बीते कई साल में उत्तर पश्चिमी भारत में तीखी गर्म हवाओं की वजह से गेहूं की फसल बर्बाद हो गई। आपूर्ति कम हुई तो दाम बढ़ गए, यानी आर्कटिक में पिघलती बर्फानी चोटियों का वास्ता भारत में गेहूं के बढ़ते दामों से है। ये बहुत दूर की कौड़ी नहीं है। दुनिया भर के देशों ने एक समझौता भी किया है, पेरिस समझौता, कि तापमान को एक दशमलव पाँच डिग्री की बढ़ोतरी तक ही रोका जा सके। क्या इसका मतलब ये है कि बदतर हालात का आना टाला जा सकता है? हम अगर अब भी सक्रिय हों तो ग्लोबल वार्मिंग को एक दशमलव पाँच डिग्री तक रोक सकते हैं। अगर इस वीडियो से आपको कुछ बुनियादी बातें सहज ढंग से समझ में आई तो हमें जानकर अच्छा लगेगा। आप अपने कमेंट किसी सुझाव या सवाल के साथ भी दे सकते हैं। तो फिर मिलते हैं अगले हफ्ते Climate Change के एक और एक्सप्लेनर के साथ।